कुदरत गवाह है उस खुदाई की, जहाँ हरियाली और रंगों की बहार है हर ओर। दिल करता है पंख लगाकर उड़ जाऊँ नीले गगन में, उगते सूरज की सुनहरी किरणों की ओर। आओ बुने एक अनोखी कहानी। देखो अपना देश।
आज उर्दू के शायर और हिंदी के कवि और अलग अलग रंगों अलग अलग क्षेत्रों से में सक्रिय हस्तियाँ हमारे बीच हैं। मैं सिर्फ उद्घोषक की भूमिका में हूँ और क्या ही अच्छा हो, हमारे यहाँ कार्यक्रमों की शुरुआत माँ सरस्वती की वंदना और इत्यादि चीज़ों से होती है, लेकिन क्या अच्छा हो अगर हम कार्यक्रम की शुरुआत किसी माँ शारदे की वरद पुत्री की कविता सुनकर करें। मेरी मुराद आदरणीय संगीता गुप्ता जी से है और आप लोगों से मेरा आग्रह है एक बार ज़ोरदार तालियां उनके स्वागत में बताएं। चंदनी गंध हैं बेटियां या कि मकरंद हैं बेटियां, बांध लो चाहें जिस भाव में ताल लय छंद हैं बेटियां।
एक संशय के काल में हम लोग जी रहे हैं, फिर भी कविता सुनने के लिए लोग इकट्ठे हैं। ये एक बहुत बड़ी उम्मीद है हमारे बीच। कविता उम्मीद जगाती है और कवि का काम है उम्मीद को बनाए रखना। इस शाम में आप सबका बहुत स्वागत है। बहुत आभारी हूँ कि ऐसे ऐसे काल में भी लोग कविता सुनने आ रहे हैं। ये हमारे लिए बहुत बड़ा हौसला है। मैं एक पहले आपको बताना चाहती हूँ कि शायर क्या होता है। कई जन्मों की प्यास, कई जन्मों की प्यास और बेचैनियाँ लेकर कोई इस ज़मीं पर उतरता है तो शायर होता है।
वाह।
कई जन्मों की प्यास और बेचैनियाँ लेकर कोई इस ज़मीं पर उतरता है तो शायर होता है। एक टूटा सितारा जिसे आसमान ने बेघर किया हो तो शायर होता है।
वाह वाह वाह।
पत्थरों से मोहब्बत का जज्बा रखता है, पत्थरों से मोहब्बत का जज्बा रखता है, मौसमों के साथ मुरझाता और खिलता है तो शायर होता है।
वाह।
चिड़ियों के साथ चहकता है, पुराने दरख्त पर नई कोपल सा उगता है तो शायर होता है।
वाह।
चिड़ियों के संग चहकता है, पुराने दरख्त पर नई कोपल सा उगता है तो शायर होता है। सूखी पत्तियों पर नरमी से पांव रखता है कि कहीं टूट ना जाएं।
ओस की बूंद को समंदर समझता है तो शायर होता है, तो शायर होता है। बड़ी लंबी नज़्म है मगर मैं इसको पूरा नहीं सुनाऊंगी। मैं एक माहौल बनाना चाहती थी, जो सबसे पहले पढ़ता है उसकी ज़िम्मेदारी बन जाती है कि अपने ऑडियंस को अपने साथ कर ले। तो मैंने सोचा कि मैं ये सुनाती हूँ। मैं एक और छोटी नज़्म सुनाती हूँ।
जी स्वागत है।
जी। तुम्हारी हंसी अब निष्पाप नहीं, तुम्हारी हंसी अब निष्पाप नहीं, हिसाब किताब के बोझ तले किसी बिकी हुई रूह का कलंक हुई।
हाँ, वाह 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 वाह
तुम्हारी हंसी अब निष्पाप नहीं, हिसाब किताब के बोझ तले, शुक्रिया, किसी बिकी हुई रूह का कलंक हुई। दो आँखों से झलकती बेपनाह मोहब्बत किसी दर बदर वैश्या की बिलबिलाती भूख हुई। दो आँखों से झलकती बेपनाह मोहब्बत किसी दर बदर वैश्या की बिलबिलाती भूख हुई। बातों के ना ख़त्म होते सिलसिले, जहाँ कलियाँ खिलती थीं, तितलियाँ नाचती थीं, हर सू बहार का आलम था। अब खामोशियों के वीरान रेगिस्तान हुए, अब खामोशियों के वीरान रेगिस्तान हुए।
वाह वाह।
मेरे आदम अरमानों के भार से हमारे बीच जो सच्चा लगता था, मेरे आदम अरमानों के भार से हमारे बीच जो सच्चा लगता था, सब कलुषित हुआ।
हम्म।
अब बोलने सुनने से बेहतर अबोला हुआ, अब बोलने सुनने से बेहतर अबोला हुआ।
वाह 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 वाह।
यहाँ अग्नि फूलों का बाग उग गया, यहाँ अग्नि फूलों का बाग उग गया, वहाँ तितलियों के लिए शमशान बन गया, वहाँ तितलियों के लिए शमशान बन गया। एक और अफसाने में फिर मोहब्बत बेजार हुई, एक और अफसाने में फिर मोहब्बत बेजार हुई। आंसुओं के जलते समंदर में प्यार की सारी मछलियाँ जल जल मरी बर्बाद हुई। आंसुओं के जलते समंदर में प्यार की सारी मछलियाँ जल जल मरी बर्बाद हुई। तुम्हारी हंसी अब निष्पाप नहीं, हिसाब किताब के बोझ तले किसी बिकी हुई रूह का कलंक हुई।
बहुत सुंदर रचना, बहुत सुंदर रचना, वाह वाह वाह।
आ, मैं आ, एक आ, हिंदी कविता आपको सुनाना चाहूँगी क्योंकि ये मंच हमारा कवियों का है। आ, मैं आ, यशोधरा जब
जी स्वागत है।
सिद्धार्थ उनको छोड़कर बुद्ध बनने की प्रक्रिया में बिना बताए चले गए, तो उसको बहुत तकलीफ हो गई। उसने अपनी मित्र से कहा, अपनी सखी से कहा कि बता कर तो जाते, जाते तो मैं क्या रोक लेती, बता कर तो जाते। तो दोस्त का क्या काम होता है? दोस्त का काम होता है समझाना कि जो हुआ ठीक ही हुआ, क्यों हुआ। तो एक थर्ड पर्सन, मतलब यशोधरा की मित्र उसको, उसकी सखी उसको समझा रही है। जोशी जी आपसे मुखातिब हूँ, यशोधरा से संवाद। चुपचाप चुपचाप बिन बताए खामोशी से चले जाना सिद्धार्थ की मजबूरी थी।
हम्म।
चुपचाप बिना बताए खामोशी से चले जाना सिद्धार्थ की मजबूरी थी। बताकर जाना कहाँ मुमकिन था, बताकर जाना कहाँ मुमकिन था।
हम्म।
बताने का साहस जुटा नहीं पाए, बताने का साहस जुटा नहीं पाए, दबे पांव निकल गए। महल के ऐशो आराम छोड़ना फिर भी मुश्किल ना था। यशोधरा तुम्हारा दिल तोड़ना ही नामुमकिन था। महल के ऐशो आराम छोड़ना फिर भी मुश्किल न था। यशोधरा तुम्हारा दिल तोड़ना ही नामुमकिन था। तुम्हें गिला रहा, तुम्हें गिला रहा कि बताकर तो जाते। जरा सोचो, अपनी मोहब्बत को ठुकरा कर जाने की ताकत कहाँ से लाते। जरा सोचो, अपनी मोहब्बत को ठुकरा कर जाने की ताकत कहाँ से लाते। और गर नहीं जाते, और गर नहीं जाते तो क्या बुद्ध हो पाते।
वाह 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 वाह।
और गर नहीं जाते तो क्या बुद्ध हो पाते। अपना यशोधरा तुम्हें छोड़कर जाना, यशोधरा तुम्हें छोड़कर जाना तुम्हारा दिल नहीं, अपना सब तोड़ना और छोड़ना था।
वाह वाह वाह, बहुत सुंदर।
कभी कभी अपना दिल तोड़ना निहायत ज़रूरी होता है। कभी कभी अपना दिल तोड़ना निहायत ज़रूरी होता है। यशोधरा तुम्हें छोड़कर जाना तुम्हारा दिल नहीं, अपना सब तोड़ना और छोड़ना था।
वाह।
खुद को मिटाना और खोना था, शून्य होना था। भरोसा था, भरोसा था तुम सब समझ जाओगी, भरोसा था तुम सब समझ जाओगी, खुद को और राहुल को संभाल पाओगी, खुद को और राहुल को संभाल पाओगी, सिद्धार्थ को मुक्त कर सकोगी। फिर एक दिन वह बुद्ध होकर तुम तक ही तो लौट आएंगे, फिर एक दिन बुद्ध होकर वह तुम तक ही तो लौट आएंगे। अपने को मिटाकर ही स्वयं को पाना होता है, अपने को मिटाकर ही स्वयं को पाना होता है। यह जानने और सीखने में यही जानने और सीखने में उम्र लगा दी सिद्धार्थ ने। वह दर बदर भटक कर जान पाए जो खामोशी से राहुल को पालते हुए तुमने सहजता से सीख लिया था। वो दर बदर भटक कर जान पाए जो खामोशी से राहुल को पालते हुए तुमने सहजता से सीख लिया था। तुम तुम माँ थी, तुम्हें सब यूं ही पता था। तुम माँ थी, तुम्हें सब यूं ही पता था। प्रसव की बोझ, प्रसव की बेइंतहा यातना तुमने महसूसा था। खुद को खोना, मिटाना और शून्य बनाना तुम्हारे लिए आसान था। तुम माँ थी। प्रसव की बेइंतहा यातना तुमने महसूसा था। खुद को खोना, मिटाना और शून्य बनाना तुम्हारे लिए आसान था। तुम जननी थी और जननी सहज ही बुद्ध होती है, और जननी सहज ही बुद्ध होती है।
क्या बात है, वाह वाह,
तुम गिला भी सिर्फ अपनापन जताने के लिए ही करती रही। तुम गिला भी सिर्फ अपनापन जताने के लिए ही करती रही। मन ही मन तुम सब जानती थी, क्योंकि तुम तो माँ थी, क्योंकि तुम तो माँ थी।
बेहद शुक्रिया, बहुत धन्यवाद।
कितना टाइम है? हो गया?
ये आप
अच्छा, बस एक शेर आप सबकी नज़र है, जो हमारी ऑडियंस है और इतने ऐसे समय में हमें सुनने आई है, आपके लिए एक शेर कह देती हूँ।
जी जी,
अल्फाज तुम, अल्फाज मेरे इबादत का ज़रिया है, अल्फाज मेरे इबादत का ज़रिया हैं, तुम तक पहुँच जाएं तो लगता है दुआ कबूल हो गई।
वाह।
Great stories are conceived at great heights, allowing us to relive our childhood once more, permitting us to cleanse our souls and heal our minds, making us passionately embrace the great North. Come, embark on a journey like never before. India Travels. Discover a new you.